ये प्रेजेंटेशन अमेजिंग फैक्ट्स के मित्रों के द्वारा लाया जा रहा है।
तो पृथ्वी पर सबसे गर्म जगह कौन सी है? Guinness world record official winner के बारे में बताते हैं। वो है डेथ वैली, कैलिफोर्निया। 10 जुलाई 1913 के दिन यहाँ पर तापमान सबसे ऊँचा गया 134 डिग्री फ़ारेनहाइट तक। डेथ वैली के कुछ भागों में सामान्य रूप में प्रतिदिन 115 डिग्री तक जाता है, लेकिन ज़मीनी तापमान तो इससे भी ज़्यादा तीव्र होता है। 1972 में फर्नेस ग्रीक में रजिस्टर किया गया है कि 201 डिग्री फ़ारेनहाइट तापमान था। ये तो पृथ्वी पर का सबसे ज़्यादा गर्म ऐसा तापमान है। सच में संसार के दूसरे रेगिस्तानों में भी इस बात के अवसर हैं कि वो भी ज़्यादा तपते हैं, लेकिन मनुष्य पृथ्वी पर के ज़्यादा गर्म जगह पर नहीं रहते हैं, इसलिए वहाँ पर कोई वेदर स्टेशन नहीं है कि इस तरह के तापमान को रिकॉर्ड कर सके। बाइबल हमें बताती है कि अल्टीमेट ग्लोबल वार्मिंग तो अभी भविष्य में होने वाली है। ये समय जब परमेश्वर पूरे संसार को आग से शुद्ध करेंगे, और वचन कहता है कि उस दिन में सारे तत्व बड़ी गर्मी के कारण पिघल जाएँगे और पृथ्वी और उसकी सारी चीजें जल जाएगी। डरावना लगता है, लेकिन जरूरी नहीं कि ऐसा हो। इसे और जानने के लिए मेरे साथ में जुड़ जाइए जैसे हम नरक के बारे में अच्छी खबर देखते हैं। आज के संदेश का शीर्षक है नरक के बारे में शुभ संदेश, भाग एक। हमारे लिए इस पर चर्चा करना तो बहुत ही व्यवहारिक बात है, क्योंकि बाइबल बहुत ही स्पष्ट है कि हर एक मनुष्य के सामने केवल दो ही चुनाव रखे गए हैं। केवल दो मंजिल है जो कि आप में से हर एक व्यक्ति स्वीकार करेंगे। प्रकाशित वाक्य 20:15 में देखिए, और जिस किसी का नाम जीवन की पुस्तक में लिखा हुआ न मिला वो आग की झील में डाला गया। केवल दो ही चुनाव हैं, जीवन या मृत्यु, अनंत जीवन या आग की झील, जिसे नरक कहते हैं। अक्सर चर्च में ये शब्द बोलना हम अच्छा नहीं समझते हैं। बहुत से लोग बाइबल के तरीके से इस शब्द का उपयोग नहीं करते हैं, लेकिन ये बाइबल का शब्द है, जिस तरह उपयोग कर रहा हूं इसकी आप सराहना कीजिए। और नरक के बारे में जो पूरा विचार यही है कि ये तो सच में ऐसी भयानक जगह है, शायद कहते हैं कि ये नीचे ज़मीन के अंदर है, जहां खोए हुए मरने के तुरंत बाद जाते हैं और वो वहां जलते रहते हैं, लेकिन वो जीवित हैं, सचेत हैं, जलन को महसूस करते हैं। और वो एक या दो सेकंड के लिए नहीं जल रहे हैं, लेकिन वो जल रहे हैं इस आग और गंधरस की इस बड़ी झील में।
पीड़ा में पड़े हैं सेकंड के बाद सेकंड और मिनट के बाद मिनट, और कई घंटों तक और कई दिनों तक, कई हफ्तों तक, महीनों तक और साल तक, और हजारों साल के बाद हजारों साल तक, इतने साल तक वो बस वहां पर कर्रा रहे हैं, दांत पीस रहे हैं, दया मांगते लेकिन दया मिलती नहीं। और लाखों साल बीत जाते हैं, जैसे तैसे इस आग और गंधरस की झील में वो तैरते हुए कहते हैं, प्रभु और कब तक? प्रभु कहते हैं कि अभी तो शुरुआत हुई और फिर से उन्हें डुबो देते हैं। यही विश्वास किया जाता है, आप ये मानते हैं। और नरक के बारे में बहुत से बैप्टिस्ट और खास इवेंजेलिकल इसी तरह से विश्वास करते हैं। तो कोई इसे हल्के शब्दों में बताना चाहते हैं कि ये तो परमेश्वर से अनंत काल के लिए अलग हो जाना है। अगर आप पूछें कि ये खोई हुई आत्माएं किस बात का अनुभव कर रही हैं, खैर वो वहां आग और गंधरस में दिन और रात इस तरह से यातना सह रहे हैं। बाइबल में ऐसे बहुत से वचन हैं जिसे अक्सर गलत समझा जाता है, और मैं कुछ समय निकालूंगा, खास करके अगले हफ्ते इस पर चर्चा करेंगे। लेकिन आज के प्रेजेंटेशन में मैं आपको बताऊंगा कि इस विषय में सच में अच्छा सुसमाचार क्या है, और इन गलतफहमी को दूर करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि नरक के बारे में ये पारंपरिक दृष्टिकोण इसे न तो पुराने नियम में सिखाया गया, न नए नियम में, न ही प्रारंभिक कलीसिया ने इस पर विश्वास किया। अंधकार के युग में इसे मानो पूरी तरह से बदल दिया गया और चर्च के सामने लाकर रखा गया कि लोगों को डर के मारे लेकर आ सके। इस विषय के बारे में बहुत से लोग तो केवल डर के मारे आगे बढ़े हैं। ये परमेश्वर का अलग चित्र बताता है, जैसे मानो परमेश्वर बहुत क्रूर है। मैं चाहता हूं कि आप इस बात को समझ लें कि बाइबल इस विषय के बारे में क्या सिखाती है। सबसे पहले, क्या अभी कोई नरक में जल रहा है? बाइबल इसके बारे में क्या सिखाती है? दूसरा पतरस, चलिए स्क्रीन पर वचन देखते हैं, लेकिन आप इसे लिख भी लीजिए ताकि आपके पास में इसका सारांश होगा। दूसरा पतरस अध्याय दो वचन नौ। तो प्रभु भक्तों को परीक्षा में से निकाल लेना और अधर्मियों को, यानी दो समूह हैं, यानी भक्त और अधर्मी, न्याय के दिन तक दंड की दशा में रखना भी जानता है। तो अधर्मियों को कहां पर दंड दिया जाएगा? न्याय के दिन में। यह उनकी मृत्यु का दिन नहीं है, एक महान न्याय का दिन आ रहा है। यूहन्ना बारह अड़तालीस, यीशु ने कहा, जो मुझे तुच्छ जानता है और मेरी बातें ग्रहण नहीं करता, उसको दोषी ठहराने वाला तो एक है, अर्थात जो वचन मैंने कहा है वही पिछले दिन में उसे दोषी ठहराएगा। मसीह यहाँ पर भविष्य में देख रहे हैं, उस बड़े दिन को देख रहे हैं जो कि न्याय का दिन होगा, और वो कहते हैं कि उस दिन मेरे कहे हुए वचनों के अनुसार उनका न्याय किया जाएगा। उनका अब तक न्याय नहीं किया गया है, उन्हें अब तक प्रतिफल नहीं मिला है। और अगर कोई संदेह है, यीशु ने बताए हुए दृष्टांत के अनुसार ये बहुत ही स्पष्ट है। मत्ती तेरह चालीस में।
याद है अच्छे दाने और जंगली दाने का ये दृष्टांत। यहाँ पर यीशु ने कहा, किसी का खेत था और रात के समय कोई शत्रु आया और उसने जंगली दाने बो दिए। ये तो ऐसे घास के जैसे होते हैं गेहूँ के बीच में, और ये सब एक साथ बड़े। दास ने पूछा, हम क्या करें? क्या हम इसे उखाड़ कर फेंक दे? तो स्वामी ने कहा, फसल के दिन तक इन्हें बढ़ने दो। हम घास को जमा करके उसके गट्ठे बनाकर उसे जलाएँगे और गेहूँ को हम गोदाम में जमा करेंगे। और बाद में यीशु ने चेलों को इस दृष्टांत का अर्थ बताया ताकि कोई गलतफहमी न हो। मत्ती तेरह चालीस में उसने चेलों से कहा, अतः जैसे जंगली दाने बटोरे जाते और जलाए जाते हैं, वैसा ही जगत के अंत में होगा। युग के अंत में मनुष्य का पुत्र अपने स्वर्गदूतों को भेजेगा और वे उसके राज्य में से सब ठोकर के कारणों को और कुकर्म करने वालों को इकट्ठा करेंगे, खोए हुओं को, और उन्हें आग के कुंड में डालेंगे जहाँ रोना और दांत पीसना होगा। यहाँ पर एक बात हम सीखते हैं कि आग का कुंड होगा। साथ में हम ये भी सीखते हैं कि वो अब तक जल नहीं रहा है क्योंकि न्याय का दिन अब तक नहीं आया है, अब तक फसल नहीं काटी गई है, दुष्टों को जीवित किया जाना अब तक नहीं हुआ। ये भविष्य के लिए है। मैं आशा करता हूँ कि आप यहाँ पर अच्छी खबर सुन रहे हैं कि अभी कोई भी नरक में नहीं जल रहा है। तो खोए हुए अभी कहाँ हैं? यीशु इसका उत्तर देते हैं यूहन्ना पाँच अट्ठाईस और उनतीस में, इससे अचंभा मत करो क्योंकि वो समय आता है, भविष्य काल में है, कि जितने कब्रों में हैं वे उसका शब्द सुनकर, यानी उसका शब्द सुनकर निकल आएँगे। अभी नहीं आए हैं, लेकिन जब वो आएगा तब आएँगे। जिन्होंने भलाई की है वे जीवन के पुनरुत्थान के लिए जी उठेंगे, यानी मसीह में मरे हुए पहले जी उठेंगे, और जिन्होंने बुराई की है वे दंड के पुनरुत्थान के लिए जी उठेंगे। खोए हुए लोगों का जी उठना दानियल बारह में इसके बारे में बताया गया है। यीशु ने कहा यह भविष्य में होगा जहाँ पर उद्धार पाए हुए मसीह में मरे हुए पहले जी उठेंगे, पहला थिस्सलुनीकियों अध्याय चार, और फिर खोए हुए लोगों का जी उठना जो एक हजार साल के अंत के बाद होगा। बाइबल प्रकाशित वाक्य बीस में बताती है कि बाकी मरे हुए हजार साल के पूरा होने तक जीवित नहीं होंगे, यानी मसीह में मरे हुए पहले जिएँगे, जो मसीह में मरे वो पहले जी उठेंगे। तो बाकी मरे हुए कौन हैं? वो जो मसीह के बिना हैं, खोए हैं। ये तो वो दोषी हैं जिन्होंने यीशु को स्वीकार नहीं किया, उनका जी उठना है। ये भविष्य में है, अब तक नहीं हुआ है। तो अगले सवाल में चलते हैं, पाप का अंतिम परिणाम क्या है? चलिए बाइबल खुद इसका जवाब दे। याकूब एक पंद्रह, पाप जब बढ़ जाता है तो मृत्यु को उत्पन्न करता है।
यानी केवल दो प्रतिफल दिए जाते हैं, जीवन या मृत्यु। इसराइलियों को प्रतिज्ञा के देश में ले जाने के पहले मूसा ने कहा, व्यवस्था विवरण अध्याय 30 में उसने कहा, आज मैं तुम्हारे सामने जीवन और मृत्यु, आशीष और श्राप रखता हूं। ये तो सभी के लिए चुनाव हैं। अगर जीवन की पुस्तक में आपका नाम है तो जिएंगे, अगर वहां पर आपका नाम नहीं है तो आपको दंड मिलेगा और आप मरेंगे। पाप का अंतिम परिणाम ये नहीं कि आप आग में हमेशा के लिए जलते रहेंगे। बाइबल में कहीं नहीं कहा गया है। बाइबल ये नहीं कहती कि ये आपका अंतिम परिणाम है। मैं हमेशा रुक कर किसी से भी ये पूछता हूं, यहाँ लगभग 600-700 लोग हैं, बाइबल में एक वचन बताइए जो कहता है कि प्राण अमर है, परमेश्वर अमर हैं। ये अमरत्व तो पुनरुत्थान के समय दिया जाता है। अभी इस समय कोई भी अमर नहीं है। सच्चाई तो ये है कि हमारा शरीर तो मरणहार है। जब यीशु आएंगे तब ये मरणहार अमरत्व को पाएगा। यूहन्ना 3:16। चलिए पहले रोमियो 6:23 को हम यहां पर देख लेते हैं, क्योंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यु है, परंतु परमेश्वर का वरदान अनंत जीवन है। आपके पास केवल दो चुनाव हैं। मैं प्रतिज्ञा करता हूं आप सबको केवल इन दो चुनाव में से एक मिलेगा। ये दो चुनाव क्या हैं? मृत्यु। उसने ये नहीं कहा कि पाप की मजदूरी तो अनंत काल की आग है। नहीं, पाप की मजदूरी मृत्यु है। परमेश्वर का वरदान अनंत जीवन है। क्या यीशु हमारे पापों के लिए मरे? क्या यीशु ने हमारे पापों का दंड उठाया? क्या यीशु गिरकर मर गए या फिर दुख उठाकर वो मरे? यानी पाप की मजदूरी तो मृत्यु नहीं, हाँ निश्चय उसका अंतिम परिणाम मृत्यु है, लेकिन प्रभु ने दुख उठाया और वो मरे। और अगर हम उस बलिदान का उपयोग नहीं करते हैं जो प्रभु यीशु ने हमारे लिए किया है, तो हम भी निश्चय दुख उठाकर मरेंगे हमारे पापों के लिए, अगर हम हमारे बदले में उसे स्वीकार नहीं करते हैं तो। क्या आप इसे समझ रहे हैं? यूहन्ना 3:16, दो चुनाव हैं। परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि अपना इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वो नष्ट न हो, परंतु अनंत जीवन पाए। केवल दो ही चुनाव हैं। एक चुनाव ये नहीं कि आग में अनंत जीवन, नाश होना मतलब जीवन नहीं होना। एक तो वो नाश होंगे या अनंत जीवन पाएंगे। यूहन्ना 3:16 में यीशु ने इसे बहुत स्पष्ट किया है। सवाल नंबर 4, नरक की आग में दुष्ट के साथ क्या होता है? भजन 37 वचन 10 और फिर वचन 20 भी पढ़ेंगे। पूरा भजन पढ़ना होगा। दुष्ट के साथ में क्या होगा तो पढ़ते हैं। थोड़े दिन के बीतने पर दुष्ट रहेगा ही नहीं, और तू उसके स्थान को भली भांति देखने पर भी उसको न पाएगा, उन्हें नहीं पाएगा। अगर किसी का अस्तित्व खत्म हो जाए तो आप उसके लिए क्या कहेंगे? आप यही कहेंगे कि वो न मिला। दुष्ट नाश हो जाएगा और परमेश्वर के शत्रु धुआं हो जाएंगे, वो भस्म हो जाएंगे।
कुछ पास्टर ये कहते हैं कि हाँ, हमारे शरीर खत्म हो जाएँगे, लेकिन आत्मा हमेशा जलती रहेगी। लेकिन यहेजकेल में कहा गया है कि जो प्राण पाप करता है वो तो अवश्य ही मर जाएगा। मत्ती दस में यीशु ने कहा, जो शरीर को नाश करे उससे नहीं डरना, पर आत्मा को नाश नहीं करेगा, लेकिन तुम उससे डरना जो तुम्हारे प्राण और शरीर को नाश कर देगा। केवल शरीर ही नहीं जलता, आत्मा और शरीर। मत्ती चार एक, ये वचन के पढ़ने में है। देखो, वो धधकते भट्टे का सा दिन आता है जब सब अभिमानी और सब दुराचारी लोग अनाज की खूंटी बन जाएँगे और उस आने वाले दिन में वो ऐसे भस्म हो जाएँगे, उनका पता न चलेगा। यहोवा का यही वचन है, यानी न जड़ होगी न डाली रहेगी। इन शब्दों को देखिए जो परमेश्वर यहाँ पर कहते हैं। चलिए एक और वचन देखें और ये विचार मैं आपको समझाकर बताता हूँ। प्रकाशित वाक्य इक्कीस सात और आठ, जो जय पाए वही इन वस्तुओं का वारिस होगा, ये तो सुसमाचार है। और मैं उसका परमेश्वर होऊँगा और वो मेरा पुत्र होगा। यानी एक तरफ यहाँ भेड़ें हैं जो अनंत जीवन पाते हैं, उद्धार पाते हैं, लेकिन वचन आठ, प्रकाशित वाक्य इक्कीस आठ, परंतु डरपोक और अविश्वासियों और घिनौनों और हत्यारों और व्यभिचारियों और टोन्हों और मूर्ति पूजकों और सब झूठों का भाग उस झील में मिलेगा जो आग और गंधक से जलती रहती है। ये दूसरी मृत्यु है। प्रकाशित वाक्य बीस नौ, नरक कहाँ जलेगा? मिलेनियम के अंत में जब शैतान अपनी सेना को परमेश्वर के नगर के विरुद्ध लाएगा, वे सारी पृथ्वी पर फैलकर पवित्र लोगों की छावनी और प्रिय नगर को घेर लेंगी और आग स्वर्ग से उतरकर उन्हें भस्म करेगी। ये आग जो कि नए यरूशलेम के आसपास नीचे उतर आई है, जो आग की झील बनाएगी, ये तो पृथ्वी पर होगी, तो नरक कहाँ पर जलेगा? इस पृथ्वी पर। और भी वचन देखते हैं। नीति वचन ग्यारह इकतीस, धर्मी को पृथ्वी पर फल मिलेगा तो निश्चय है कि दुष्टों और पापी को भी मिलेगा, यानी हर एक को अपना प्रतिफल मिलेगा अपराध की जगह पर ही, यानी इसी भूमि पर। दूसरा पतरस तीन वचन दस, परंतु प्रभु का दिन चोर के समान आ जाएगा, उस दिन आकाश बड़ी हड़हड़ाहट के शब्द से जाता रहेगा और तत्व बहुत ही तप्त होकर पिघल जाएँगे और पृथ्वी और उस पर के काम जल जाएँगे। यानी हमेशा यहाँ पर देखिए, ये जो न्याय तो यहाँ पृथ्वी पर होगा, नरक कहीं दूर पर नहीं है, ऊपर कहीं किसी आकाश में जो कि आग से भरा होगा। नरक ऐसे नीचे यहाँ पर पृथ्वी के नीचे नहीं है, पर पृथ्वी पर है। कहीं मत जाइए दोस्तों, बस कुछ ही पल में हम लौट आएँगे आज के बाकी प्रेजेंटेशन के साथ। क्या आपने कभी सोचा है, यदि परमेश्वर प्रेम है और परमेश्वर भले हैं तो उसने शैतान को क्यों बनाया? और इससे भी बढ़कर परमेश्वर ये क्यों चाहेंगे कि शैतान नरक का सुपरवाइजर हो जो पापियों को उनके हिसाब से दंड देगा? संसार में लाखों लोग इस पर विश्वास करते हैं।
लेकिन अगर मैं आपको बताऊं कि आप बाइबल में इस तरह की शिक्षा कहीं नहीं पाते हैं, क्या आपके मन में इससे प्रभु की तस्वीर बदलती है? और इसलिए मैं आपको सुंदर विवरण के साथ बताने वाली ये स्टडी गाइड भेजना चाहता हूं। नाम है क्या शैतान नरक का प्रभारी है? ये सामर्थी बाइबल का स्रोत शैतान के बारे में बड़े सवालों का जवाब देगा। ये बताएगा कि वचन क्या कहता है कि वो कहां से आया और क्यों प्रभु उसके अस्तित्व को खत्म नहीं करते हैं। अपनी फ्री कॉपी मंगवाने के लिए स्क्रीन के नंबर पर फोन कीजिए और ऑफर नंबर 211 मंगवाइए या वेब एड्रेस पर जाइए और इस अद्भुत स्रोत को पढ़ने के बाद इसे जरूर अपने दोस्तों को दीजिए। तो चलिए आज के बाकी प्रेजेंटेशन की ओर आगे बढ़ते हैं और परमेश्वर के वचनों से अद्भुत तथ्य सीखते हैं। ये जानना महत्वपूर्ण है। एक बार जान लेते कि नरक कहाँ है तो ये समझना बहुत ही आसान होगा कि इस ग्रह पर नई पृथ्वी बनाए ये दोनों एक साथ अस्तित्व में नहीं रह सकते। मतलब नरक की आग को बाहर निकालना होगा। नंबर छः, ये तो सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है। मैं सोचता हूं ये तो खुशखबर है। दुष्ट आग में कब तक दुख उठाएंगे? बाइबल हमें सटीकता से समय तो नहीं बताती क्योंकि अलग-अलग व्यक्ति के लिए अलग-अलग समय है। प्रकाशित वाक्य 22:12, यीशु ने कहा बाइबल के आखिरी अध्याय में, देख मैं शीघ्र आने वाला हूं और हर एक के काम के अनुसार बदला देने के लिए प्रतिफल मेरे पास है। यीशु ने कहा सबको उनके कामों के अनुसार बदला दिया जाएगा। इसका मतलब ऐसे बहुत से अलग-अलग काम हैं और उसके अलग-अलग प्रतिफल हैं। अगर हर कोई अनंत काल के लिए जलते चले जाएगा तो सभी को एक ही प्रतिफल मिलेगा। तो इसमें अलग कैसे होगा? खैर, शायद कुछ लोगों के लिए आग ज़्यादा भड़काई जाएगी। ये जवाब देते हैं, अगर कहिए आप अनंत काल की आग में, मैं भी उसी आग में हूं, तो कहिए ये कितना बड़ा अन्याय होगा। कहिए कि उदाहरण के लिए इतिहास के सबसे बड़े आग के भट्टे को देखते हैं, जैसे कि हिटलर ने इतने लोगों को जलाया था। कोई कहता है स्टालिन ने हिटलर से ज़्यादा लोग मारे। सबसे बड़े उस आग के भट्टे के बारे में सोचिए और न्याय के दिन में जो खोए हैं, मैं उनके लिए आग लगाऊंगा और स्वर्गदूत उन्हें आग के भट्टे में फेंक देगा। और फिर कहिए कोई नौजवान आता है, वो लेखा देने की उम्र में आ चुका है, अभी वो समझदार हो गया है, लेकिन प्रभु का इनकार करता है, अपना जीवन चुनता है और प्रभु कहते हैं माफ करना, तुम उद्धार नहीं पा सकते हो और तुम हिटलर के साथ में अनंत काल के लिए जलते रहोगे। क्या ये न्याय है? ये तो इसके पूरे कारणों का उल्लंघन करना है। लेकिन बाइबल स्पष्ट बताती है कि दंड के अलग-अलग स्तर हैं। चलिए इस पर कुछ और वचन दूं। मत्ती अध्याय 10 वचन 28, जो शरीर को घात करते हैं पर आत्मा को घात नहीं कर सकते उनसे मत डरना, ये मैंने आपको बताया है। पर उसी से डरो जो आत्मा और शरीर दोनों को नरक में नष्ट कर सकता है, यानी नरक में दुष्ट नाश किया जाता है। मत्ती 16।
मत्ती सोलह वचन सत्ताईस, वो हर एक को उसके कामों के अनुसार प्रतिफल देगा, सभी को। और फिर हमने क्या कामों से या अनुग्रह से उद्धार पाया? हमने विश्वास के द्वारा अनुग्रह से पाया, लेकिन काम तो केवल दुष्टों का न्याय करने के लिए उपयोग होंगे, जहां की आग कभी बुझती नहीं। यशायाह सैतालीस चौदह ये कहता है, देख वे भूसे के समान होकर आग से भस्म हो जाएंगे, वे अपने प्राणों को ज्वाला से बचा न सकेंगे। इस तरह से कहता है, वो आग तापने के लिए नहीं, न ऐसी होगी जिसके सामने कोई बैठ सके। यहाँ ठंड की बात नहीं है। मलाकी चार तीन स्पष्ट बताता है, तब तुम दुष्टों को लताड़ डालोगे, अर्थात मेरे उस ठहराए हुए दिन में वे तुम्हारे पांव के नीचे की राख बन जाएंगे। तो नम्र लोग पृथ्वी के वारिस होंगे। यानी दुष्टों के न्याय के बाद में देखिए वो सबको जला दिए जाएंगे, शैतान और उसके दूत उनके कामों के अनुसार। अगर हमेशा किसी को आग और गंधक में रहना है तो वो लूसीफर है। बाइबल यहेजकेल में इस तरह से कहती है कि मैं तुम्हारे मध्य में से आग उंडेलूंगा, ये तुम्हें नाश करेगी और जो तुझे देखते हैं उनकी दृष्टि के सामने मैं तुझे भस्म कर दूंगा। तू तो दहशत होगा और फिर तेरा अस्तित्व न रहेगा, और फिर तेरा अस्तित्व नहीं रहेगा। आपको चिंता करने की जरूरत नहीं कि हिटलर जेल से बचकर निकल जाता है नेपोलियन के जैसे, और फिर वो फिर से बलवा करने लग जाता है। उससे हमेशा के लिए निपटा जाएगा। वो तो वहां पर बस दिन रात ऐसे ही जलते रहेगा। मैं आपको समझाऊंगा, हमारे अगले अध्ययन में इन वचनों को देखेंगे। और फिर प्रकाशित वाक्य इक्कीस वचन चार और पाँच, परमेश्वर उनकी आंखों से सारे आंसू पोंछ डालेगा और फिर न कोई मृत्यु रहेगी, न दुख और न रोना। ये नहीं कहता उद्धार के लोगों के बीच में रोना नहीं, ये कह रहा है संसार नया बनेगा, नया आकाश नई पृथ्वी, वहां रोना नहीं होगा, कहीं रोना नहीं होगा और कोई दर्द नहीं होगा। तो कैसे हो सकता है इतना बड़ा वेयर हाउस जो वहां पर चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं और परमेश्वर कहते हैं कि अभी कोई दर्द नहीं है। हाँ, वहां पर दर्द होगा। अगर संसार के ज्यादातर लोग खो गए हैं और कहिए कई करोड़ों अरबों लोग हैं जो आग में इस तरह से चीखते और चिल्लाते जा रहे हैं अनंत काल के लिए, और परमेश्वर कहे कि खुशखबर है, कोई दर्द नहीं है। और इसके बारे में क्या कि हमारा दिमाग धो दिया जाएगा इस संसार में जिन लोगों को हम जानते थे उनमें से किसी को नहीं जानेंगे, और प्रभु हमारा ब्रेन वॉश कर देंगे ताकि हमें कुछ भी पता ना चले। काश अभी ऐसा कर दे। ठीक है, अगर ऐसा हो जाएगा तो हम किसी भी तरह के किसी भी दुख को पहचान नहीं पाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं होगा, हम जानेंगे। इसी के कारण आंसू बहाए जाएंगे, क्योंकि वहां पर ऐसे लोग होंगे जो खो गए हैं और उन्हें दंड मिल रहा है। लेकिन प्रभु हमें वहां पर तसल्ली देंगे कि खुशखबर है, अभी कोई दुख नहीं है, वो वहां पर नहीं है।
वो परमेश्वर से हमेशा के लिए अलग हो गए हैं? हाँ। वो अनंत काल के विनाश से नाश हो गए हैं? हाँ। जो आग उन्हें जला रही है वो अनंत काल की है, वो तो ऐसे ही खत्म हो जाएँगे, लेकिन जलते नहीं रहेंगे। सच तो ये है कि दुष्ट के साथ क्या होगा जानना चाहते हैं? बाइबल की कहानी हमें बताती है कि सच में ये कैसे अंत होगा। कितने लोगों को सदोम और अमोरा की कहानी याद है? बाइबल हमें बताती है उत्पत्ति 19 वचन 24 में, मैं कभी नहीं भूलूँगा, मैं 16 साल का था और सेल बोट पर बैठता था और मेडिटेरियन में हम घूमने जाते थे। एक जगह पर वो हमें लेकर गए, वो रुइंस ऑफ पॉम्पे था। वो बस वहाँ आसपास की ही जगह थी और सन उनासी में वहाँ पर बड़ा ज्वालामुखी फटा और उसके कारण पॉम्पे के नगर के ऊपर इस तरह से आग और गंधरस की बारिश हो गई और कुछ लोग तो बच निकले। और मेरे ख्याल से किसी प्राचीन ने अपने किसी रिश्तेदार को पत्र में लिखा और कुछ लोग जैसे तैसे पानी में पहुँचे और उनकी जान बच गई। वो इस गैस और राख के बादल से बचकर निकल गए और बहुत से लोग मारे गए। वो तो रोमी राज्य का लॉस वेगस था उन दिनों में। आप उनकी दीवार की पेंटिंग देखकर बता सकते हैं कि वो तो उन दिनों में बहुत ही अश्लील थे। खैर, जो वहाँ मारे गए उनके बारे में 1874 में पता चला, वो तो 20 फीट राख के नीचे दबकर मर गए। तब से खुदाई का काम अभी तक चल रहा है। और जब भी वहाँ पर कुछ वो देखते हैं, वो कहते रुकिए एक मिनट, यहाँ पर कुछ है। वो प्लास्टर और पेरिस को मिक्स करके उसमें उंडेलते हैं और फिर उसे सूखने देते हैं, फिर राख झटक देते हैं और वहाँ पर जो उन्हें मिला उसके कुछ रूप यहाँ पर हैं। ये भूत जैसे दिखने वाले आकार उन असली लोगों के हैं जो वहाँ पर रहते थे। वो तो सामान्य रूप में पापी थे, वो मर गए और खाली जगह रह गई, जबकि उस चेंबर में उनका शरीर पूरी तरह से खत्म हो गया। और ये भयानक ऐसा विनाश था, यानी आसमान से आग की वर्षा हुई और पाम्पे नगर को जला दिया और इसने मुझ पर एक गहरा ऐसा प्रभाव डाला है। किशोर अवस्था में मैंने उसे देखा और फिर मैं ये सोचने लगा, मेरा भविष्य क्या होगा। बाइबल कहती है कि जो कुछ भी सदोम और अमोरा में हुआ ये तो उससे अलग नहीं था। उत्पत्ति 19:24 में, तब यहोवा ने अपनी ओर से सदोम और अमोरा पर आकाश से गंधक और आग बरसाई, आकाश से गंधक और आग बरसाई। और यीशु जगत के अंत के बारे में बताते हैं, लूका अध्याय 17 में कहते ये ऐसे ही होगा जैसे लूत के दिनों में हुआ था। वे खाते पीते, लेन देन करते, पेड़ लगाते और घर बनाते, परंतु जिस दिन लूत सदोम से निकला उस दिन आग और गंधक आकाश से बरसी और सबको नष्ट कर दिया। मनुष्य के पुत्र के प्रकट होने के दिन भी ऐसा ही होगा। अब ये सवाल है, सदोम और अमोरा हमारे सामने एक उदाहरण के रूप में रखे हैं कि ये आग कैसी है। क्या वो आग आज भी जल रही है?
चलिए एक और वचन, यहूदा एक सात। जिस रीति से सदोम और अमोरा और उनके आसपास के नगर जो इनके समान व्यभिचारी हो गए थे और पराये शरीर के पीछे लग गए थे, शायद उन दिनों की तुलना में आज तो बहुत बुरा है, या शायद वो आज से बहुत बुरा था। तो क्या हम संसार और उनके विश्वास को ले सकते हैं? और पराये शरीर के पीछे लग गए थे। पराये शरीर का मतलब क्या है? जो स्वाभाविक यौन संबंध नहीं है। आग के अनंत दंड में पड़कर दृष्टांत ठहरे हैं। आग के अनंत दंड में पड़कर दृष्टांत ठहरे हैं, ये कहता है। सदोम और अमोरा अनंतकाल की आग में जल गए। प्रभु ने क्यों अनंतकाल की आग कहा? क्योंकि आग ने इन शहरों से जो किया वो अनंतकाल का था, वो फिर कभी नहीं बनाए गए। वो तो आज भी वैसे वीरान हैं। क्या वो अभी जल रहे हैं? नहीं। फिर दूसरा पतरस दो छह, सदोम और अमोरा के नगरों को विनाश का ऐसा दंड दिया गया कि उन्हें भस्म करके राख में मिला दिया, ताकि वे आने वाले भक्तिहीन लोगों की शिक्षा के लिए दृष्टांत बने। दृष्टांत क्या है कि वो राख बनाए गए, वो अनंत काल की आग में जलाए गए जो कि आज तक नहीं जल रही है। हम सोचते हैं दुष्ट का क्या होगा, परमेश्वर ने कहा मैं तुम्हें दृष्टांत दे चुका हूं। चलिए अगली स्लाइड में देखते हैं कि इससे हम कौन सा सुसमाचार समझ सकते हैं। सबसे पहले, अभी इस समय कोई नरक में नहीं जल रहा है, कहिए आमेन। ये शुभ संदेश है उन लोगों के लिए जो इस विचार से डरते हैं। दूसरी बात, कोई भी सदा के लिए नरक में नहीं जलेगा। आग की झील तो है, शायद कुछ विश्वासी लोग देखकर कह रहे हैं कि तुम्हें क्या आग पर भरोसा नहीं, आग की झील को नहीं मानते हो, नरक की आग को। मेरी नरक की आग तो दूसरी आग से बढ़कर है, क्योंकि ये बहुत जलती रहती है और आपकी नरक की आग उन्हें हमेशा के लिए जला देती है। ठीक है, हाँ, हम नरक की आग पर विश्वास करते हैं, लेकिन वो हमेशा नहीं जलेगी। हमने बाइबल से देखा है, नरक की आग पापियों की बुरी दशा में उन्हें प्रताड़ित करेगी। क्या आपने कभी सोचा पापी खुश नहीं होंगे? जैसे किसी जानवर को असाध्य सी बीमारी हो जाती है, परमेश्वर पापियों को दयनीय परिस्थिति से निकालेंगे। ये तो प्रेम और दया का काम होगा। खोए हुए लोगों से प्रभु ऐसा व्यवहार करते हैं। नरक की आग पूरे संसार को शुद्ध करेगी, फिर पापी बचे नहीं रहेंगे। सब कुछ बिल्कुल शुद्ध और सिद्ध होगा और आपको वहां जाने की जरूरत नहीं है। यही शुभ संदेश है। हाँ, संसार के ज्यादातर लोग तो गलत निर्णय लेते हैं, लेकिन आपको ऐसे खोए रहने की जरूरत नहीं है। यीशु मसीह ने अपने ऊपर जो दंड उठा लिया वो आपका दंड था, लेकिन आपको इसे स्वीकार करना है, आपको इसे स्वीकार कर लेना है।
हमारे टूटे हुए संसार के लिए क्या आप प्रभु की योजना जानना चाहते हैं? जैसे हम बाइबल की भविष्यवाणी देखते हैं, आप अपनी सबसे बड़ी चुनौतियों के लिए भरोसेमंद हल प्राप्त करना चाहते हैं। प्रोत्साहित करने वाली और प्रकाशन देने वाली amazing facts Bible study guide Bible पर आधारित 27 टॉपिकल लेसन्स प्रदान करती हैं, जिसमें सुंदर ग्राफिक्स और स्पष्ट उत्तर दिए गए हैं, जिसे समझना बहुत ही आसान है।
हर बाइबल स्टडी गाइड आपको व्यवहारिक उत्तर की ओर लेकर जाती है आपके जीवन के सबसे महत्वपूर्ण सवालों के लिए। मैं कैसे तंदुरुस्त संबंध पा सकता हूँ? यीशु मसीह फिर से कब और कैसे आएँगे? और भी बहुत कुछ। अपने भविष्य को अवसर पर मत छोड़िए। सत्य से अपने जीवन को बदल दीजिए amazing facts Bible study guide के द्वारा। ये उपलब्ध हैं इंग्लिश, हिंदी, तमिल और तेलुगु भाषा में। तो इंतजार मत कीजिए, अपने स्टडी गाइड का पूरा सेट ऑर्डर कीजिए और विजिट कीजिए Bookstore dot A F T V dot I N पर।
आज के फ्री ऑफर को मंगवाइए, ये आपके लिए एक आशीष है। जैसे हम सुसमाचार लोगों तक ले जा रहे हैं, आपकी भेंटों के लिए आपका धन्यवाद। आशा है आप अगले हफ्ते जुड़ जाएँगे। जैसे हम वचन की गहराई को देखते हैं, हम और भी अमेजिंग फैक्ट्स देखेंगे। ये प्रेजेंटेशन अमेजिंग फैक्ट्स के मित्रों के द्वारा लाया गया।